हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंस आसा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और परीक्षा की त्यारे भी बहुत अच्छे से चल रहे होगी तो हाजिर हूँ आप सभी के बीच एक और जॉब की अपडेट को लेके जो की डाइरेक्ट निकल के आ रही है इंडिया नेवी की तरफ से ट्रेट्समेन के लिए भरती पर्मानेंट जॉब 2024 के रिगार्डिंग हाँ फ्रेंट्स ये अगनी बीर के तहत नहीं रहेगी ये पर्मानेंट वेकेंसी है सीट भी अच्छा खासा है ग्रूप बी और ग्रूप सी दोनों तरह के पोस्ट रहेंगे जिसके लिए ओल इंडिया के कैंडिरेट अप्लाई कर सकते हैं तो चलिए जाने इसके बारे में फूल डीटेल्स देखिए फ्रेंट्स टोटल पोस्ट है 741 यानी 741 सीट रहेगा अप्लाई डेट 20 जुलाई से लेके 2 अगस्ट यानी कि आपका लास्ट डेट 2 अगस्ट है लेकिन 2 अगस्ट तक इंतजार नहीं करना है जल्द से जल्द फर्म को अप्लाई कर देना है जै और ओफिशन नोटिफिकेशन डाउनलोड करके देखना चाहते हो दोनों चीज मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम चनल पर अप्लोड़ेर है और हाँ टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्किप्शन बॉक्स में प्रोवाइड है जाए वहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए अब जो भी कैटगरीज है ना उनसे कोई चार्जिस नहीं लिए जाएंगे फर्म आपका आउनलाइन ही अप्लाई होगा एज की जो लिमिट रहेगी एज ओन सेकेंड ऑफ अफ अगस्ट तो थाउजन टेट टेट रहेगा ना वही आपका जो एज के लिए डेट क्राइटेरिया और रिलेक्सेशन भी एज में मिलेगा OBC को 3 येज का आण ACST को मिल जाएगा 5 येज यानि की OBC केंडिडेट को 3 वर्स की छूट है उमर में और ACST को 5 वर्स के लिए आगे देखते हैं किनकिन पोस्ट के उपर भरती हैं ही टोटल 10 तरह के पोस्ट है तो किस पोस्ट के लिए कितना seat है age limit क्या required है qualification सारा कुछ अभी clear हो जाएगा देखिए friends पहला post है fireman का 444 पोस्ट रहेगा 18 to 27, 18 वर्स से 27 वर्स एज लिमिट है इसके लिए जो qualification है ना 12th pass होने के साथ साथ आपको basic fire fighting का course आपके ने कर रखा तभी eligible रहेंगे सेकेंड है tradesman mate का 161 यानी 171 पोस्ट 18 वर्स से 25 वर्स के candidate apply करेंगे जिन्होंने 10th pass कर रखा है साथ में ITI किया है वो सभी candidate eligible है थार्ड पोस्ट है fire engine driver का 58 यानी की 58 seat रहेगा 18 वर्स से 27 वर्स 18 to 27 वर्स एज लिमिट है 12th pass आउट है आप और साथ में आपके पास driving license है heavy motor vehicles के लिए तो आप इस post के लिए जरूर apply कर देना थार्ड पोस्ट है chargeman mechanic का 18 पोस्ट है and 18 to 30 years यानी 18 वर्स से 30 वर्स आपका उम्र सीमा रहेगा और जो आपका qualification है अगर आपने diploma कर रखा है साथ के साथ 2 साल का experience है तो आप chargeman mechanic के लिए apply कर सकते हैं पाचवा पोस्ट है paste control worker का 18 seat है 18 वर्स से 25 वर्स उम्र सीमा है जिन्होंने भी 10 पास कर रखा है साथ के साथी अगर आपको हिंदी की knowledge है या फिर जिस state के लिए आप apply कर रहे है वहां का छित्रिये भासा आना चाहिए तब ही आप paste control worker के लिए आप apply कर पाएंगे आपका 6 पोस्ट है MTS ministryal यानी मंत्राले के लिए 16 आपका यहां पर seat है 18 वर्स से 25 वर्स उम्र सीमा है और 10 वी पास अगर आप है तो आप ही eligible रहेंगे 7 पोस्ट है चार्जमेन फैक्टरी के लिए 10 पोस्ट 18 वर्स से 25 वर्स उम्र की सीमा 10 प्लस ITI वाले सभी बच्चे अप्लाई करेंगे 8 पोस्ट है cook यानी की जो खाना बनाएंगे उनके लिए total 9 यानी 9 seat है 18 वर्स से 25 वर्स का जो भी candidate है apply कर सकते है 10 पास होने के साथ साथ आपके पास ना cooking का one year का at least one year का experience होगा तभी आप apply कर पाएंगे ठीक है 9 है droughtsman का दो पोस्ट रहेगा 18 वर्स से 25 वर्स age limit है 10 पास आउट साथ के साथ आपके पास ITI होना चाहिए certificate तभी apply कर सकते हो आप 10 पास है scientific assistant क्या इसके लिए आपको चार पोस्ट रहेगा 18 वर्स से 25 वर्स उम्र सीमा रखी गई है बी एस सी अगर आपने कर रख है physics या chemistry subject से तो आप apply कर सकते देखिए मोटा मोटी तौर पर सभी पोस्ट की जानकारी मैंने आपको दे दी मोटा मोटी तौर पर क्या सब कुछ तो clearly बता ही दिया कि किस पोस्ट का कितना seat है age limit qualification लेकिन आप जिस पोस्ट के लिए apply करना चाहते है उसके लिए बहतर यही होगा कि आप मेरे टेलीग्राम से notification डाउनलोड करें और अच्छे से देखिए उसमें हर पोस्ट के लिए क्या काम करना है क्या qualification है एकदम डीटेल में बताए गया तो एकदम सांती पूर्वा को सारे पोस्ट के बारे में पढ़ना है फिट डिसाइड करना है कि आप किस पोस्ट के लिए अपलाई करेंगे ठीक है फिलहाल तो हमने पोस्ट के बारे में qualification के बारे में something basic details जान लिया है आगे देखना यह है main topic यह आता है कि इस पोस्ट के ऊपर आपका selection कैसे होगा देखिए फिंस selection आपका ज्यादा difficult नहीं है mostly पोस्ट के लिए बस written exam होगा DV और medical होगा लेकिन जो भी candidate fireman और fire engine driver के लिए अपलाई करेंगे उनके लिए क्या होगा पहले exam होगा online CBT होता है computer अधारित पर इक्षा होगी फिर आपका क्या होगा physical होगा उसके बाद documents जाज किया जाएगा फिर medical तब आपको joining letter दिया जाए मैंने online CBT यानी computer अधारित परिक्षा होगी DV और medical होगा और आपको joining letter दे दिया जाएगा एक stage आपको कम pass करने के लिए चाहिए होगा ठीक है पहले stage पर जो आपका online CBT होता है सभी post के लिए same to same रहता है online exam होगा 100 questions के लिए 100 marks का मतलब कि per question 1 mark मिल जाएगा समय होगा 90 मिनट यानी की 1.5 hours का आपका paper होगा and there will be no negative marking तो अगर आप कुछ गलट tick करके आते हो तो there will be no mark deducted for your wrong answer तो ये एक अच्छी चीज़ होती है माल लीजिए कोई question है उसके answer पर आपको suspicion लग रहा था तो आप tick करके आ सकते हैं क्या पता आप सही tick मार के आजाए I hope आप मेरे point को समझ गयोंगे बट ऐसे पढ़ाई करना है तुक्का लगाने के चक्कर में नहीं रहना है subject wise अब बता देती हूँ देखे general intelligence यानी reasoning से होगा 25 question 25 number के लिए फिर English language के 25 question 25 number के लिए quantitative aptitude यानी mathematics के 25 questions और general awareness के 25 questions बताब GKGS है normally जो होता है ना general competition का चारो सेक्षन से 25-25 question है reasoning math GK और English तो simple सा exam का pattern है इसमें qualify करने के बाद बाकी post वालों के लिए तो बस क्या होगा document judge किया जाएगा और उसके medical करा के उनको join करा जाएगा लेकिन जो भी बच्चे fireman और fire engine driver के लिए apply कर रहे है उनका क्या होगा ये exam होगा qualify करने के बाद physical होगा तो physical criteria चलिए मैं समझा देती हूँ देखिए friends सबसे पहले तो आपका height measure होता है तो 165 cm यानि कि 165 cm है लेकिन ST वालों के लिए 162.5 cm रहेगा chest का calculation ये है कि 81.5 cm से 85 cm रहेगा weight आपका कम से कम 50 kg होना चाहिए और eyesight आपका 6 by 6 होना चाहिए साथी साथ एक test ये भी होगा कि आपको एक person को carry करना होगा मतलब एक fireman को आपको carry करना है जिनका वजन 63.5 kg यानि सारे 63 kg के एक fireman को उठा के आपको 183 meter तक running करना है 96 second में complete करना है फिर क्या होगा आपको एक thigh बनाना होगा 2.7 meter का long jump है और vertical rope climbing है मतलब रसी पे चटना होगा 3 meter तक तो I hope कि सारा criteria आप समझ गया होगे अब बात यह आता है कि इतने सारे post है सब कुछ अच्छा है salary कैसा मिलेगा salary आपको 35,400 से लेके 1,12,400 तक है अब आप सोच रहे होगे कि different type के post है तो सब को क्या same ही salary मिलेगा बिलकुल नहीं post wise अलग अलग salary है यह आपको clear होगा notification देखे मैंने मोटा मोटी तोर पर बता दिया 30,000 से लेके 40,000 तक अलग post wise आपको सुरुआत में salary मिलेगा तो आप मैं आसा करती हूँ कि इसके बारे में सारी जानकारी आप तक पहुँच गई हो अब भी कुछ doubt है तो comment करके clear कर लेना हाँ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक like जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को share कर देना औ और साथ के साथ मेरे चैनल को subscribe करके notification will all पर set करके जाना ताकि सारी new job की update सबसे पहले आप तक पहुँच सके तो मिलूंगी फिर से किसी job update के साथ तब तक के लिए stay tuned bye take care